किचन और घर के काम को आसान करने के लिए बहुत ही यूजफुल वीडियो लेके आई हूँ, जिसमें कुछ ऐसे tips and tricks हैं जिससे आपके रोज़ का काम तो आसान होगा ही, साथ ही साथ ढेर सारे पैसों की बचत भी होगी। यहाँ पर मैंने हरी मिर्च लिया है। अभी ठंड के मौसम में तीखा खाना बहुत लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद रहता है और उसमें हरी मिर्च का अचार तो बहुत ज़्यादा पसंद रहता है। किसको किसको पसंद आता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब उसके लिए ढेर सारी हरी मिर्च को हमें काटना होता है। तो अगर ढेर सारा हरी मिर्च आपको काटना है तो आप इस तरीके से हाथ में पॉलीथीन लगा लें। पॉलीथीन लगाने से आपके हाथ में जलन नहीं होगा और मिर्ची का तीखापन भी नहीं लगेगा। अब दूसरे हाथ में भी आपको पॉलीथीन लगाना है, साथ में चाकू को भी इस तरीके से पॉलीथीन के अंदर से करके निकालना है बाहर, ऐसे जैसे मैंने वीडियो में दिखाया है, बस आपको ऐसे ही करना है। अब इस तरीके से आप मिर्ची काटेंगी तो आपके हाथ में मिर्ची बिल्कुल भी नहीं लगेगी और आपका काम भी हो जाएगा। तो जिसके हाथ में मिर्ची का जलन ज़्यादा होता है उनके लिए ये आइडिया बहुत ही बढ़िया है। तो ज़्यादा मिर्ची को काटना हो तो आप इसे ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। जब मिर्ची काट लें तो इस तरीके से चाकू को निकाल कर धो लें और पॉलीथीन को इस तरीके से देखिए निकालें, ताकि पॉलीथीन के ऊपर वाले हिस्से को आप हाथ से नहीं छुएँ। तो आपका हाथ भी क्लीन रह गया और मिर्ची भी कट गई। यहाँ पर मैंने लिया है लिपस्टिक। लिपस्टिक तो हम लगा लेते हैं, मगर ठंड के मौसम में जो हमारे लिप्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है। किसी किसी का तो होंठ फटने भी लगता है और लिपस्टिक लगाने के बाद बहुत ज़्यादा वो फटने लगता है। और जब हमें लिपस्टिक को निकालना होता है तो बहुत सारे लोग कपड़े से ही इसे पोंछने लगते हैं, मतलब हैंकी वगैरह से। तो आप ऐसे नहीं करें, नहीं तो आपका जो लिप्स है बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएगा। जब भी आपको लिपस्टिक को निकालना हो लिप्स पर से तो आप इस तरीके से थोड़ा सा वैसलीन ले लें और इस तरीके से रब करें, बस हल्के हाथ से रब करना है। उसके बाद आप एक कोई भी कॉटन का सॉफ्ट कपड़ा ले लें या फिर टिश्यू पेपर ले लें और उससे आप इसे पोंछ लें। अगर आपके स्किन पर वैसलीन नहीं सूट होता है तो आप इसकी जगह पर देसी घी या फिर बटर का इस्तेमाल कर लें सेम तरीके से। इससे होगा ये कि जो आपका लिप्स है वो मॉइस्चराइज रहेगा, बिल्कुल भी ड्राइनेस नहीं आएगा। तो जब भी आप मेकअप करिएगा इस तरीके से मेकअप को रिमूव कर सकती हैं। बहुत ही यूजफुल है फ्रेंड, ख़ास तौर से सर्दियों के लिए। तो इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपको पसंद आएगा। नेक्स्ट टिप मेरा इस जार से लेकर है। दो तरीके का जार हमने लिया है, यानी दोनों जार कांच का है मगर ढक्कन दोनों का डिफरेंट है। ये ढक्कन देखिए, इसके साइड में थोड़ा डिजाइन बना है जिससे इसे खोलने में आसानी हो जाती है। कितना भी टाइट बंद हो मगर इसे अच्छे से खोल सकते हैं क्योंकि इसमें पकड़ मजबूत होती है। मगर जो ये जैम का जार है इसका जो ढक्कन है वो बहुत ही चिकना है। अगर ये टाइट बंद हो जाता है तो खुलता नहीं है क्योंकि इसमें जो हमारा हाथ है वो फिसलता है।
तो ये फिसले नहीं, इसको थोड़ा सा अलग तरीके से बना लें। उसके लिए हमें लेना है ग्लू गन और ग्लू गन से थोड़ा थोड़ा ग्लू इसके साइड में हमें लगाना है। बस इस तरीके से थोड़ी थोड़ी दूरी पर हमें ग्लू का ड्रॉप गिरा देना है। थोड़ा सा उभरा हुआ होना चाहिए फ्रेंड, एकदम फ्लैट मत लगाइएगा, थोड़ा सा ये ऊपर होना चाहिए। इस तरीके से देखिए, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। अब इसे लगाने के बाद 3 से 4 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 4 मिनट के बाद ये अच्छे से सूख गया है। अब इसे जब खोलेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से खुल जाएगा। कितना भी टाइट बंद रहेगा मगर आप आसानी से खोल सकती हैं, क्योंकि ग्लू गन से ग्लू लगाने की वजह से इसकी जो पकड़ है वो मजबूत हो जाती है। नेक्स्ट टिप देखते हैं। फ्रूट हो या फिर वेजिटेबल हो, इन सब चीज़ों को हम फ्रिज में स्टोर करते हैं ताकि ये लंबे टाइम तक फ्रेश बना रहे, ना जल्दी सूखे और ना सड़े। मगर कभी-कभी हमें बाहर जाना पड़ जाता है और एप्पल को हम बाहर ही रख देते हैं, लाइट और फ्रिज बंद कर देते हैं घर की। तो इसे कुछ दिनों तक अगर आप फ्रेश रखना चाहती हैं तो उसके लिए आप ले लें सेलो टेप। अब सेलो टेप को इस तरीके से एप्पल के डंठल वाले हिस्से पर चिपका देना है। जब आप इसे अच्छे से बंद कर देंगी उसके बाद एप्पल जल्दी सूखता भी नहीं है और सड़ता भी नहीं है। तो हफ्ता 10 दिन तक के लिए आप इसे रख सकती हैं। एप्पल ऐसे ही रहेगा, बिल्कुल भी ना ही सूखेगा ना सड़ेगा। तो अगर आपने नहीं ट्राई किया है तो ट्राई करके देखिएगा, आपको ये टिप बहुत ही यूज़फुल लगेगा। तो देखिए मैंने इस पे लगा दिया है। तो चलिए नेक्स्ट टिप देखते हैं। लौंग का इस्तेमाल हम करते हैं अपने खाने में। पुलाव वगैरह बनाते हैं तो लौंग ज़रूर डालते हैं, उससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। मगर आज हम लौंग का इस्तेमाल साबुन के साथ करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लाइफबॉय साबुन लिया है, आप कोई भी खुशबूदार साबुन ले लें। नहाने वाला साबुन लेना है फ्रेंड, कपड़े वाला नहीं। अब इसमें हम लौंग को इस तरीके से लगा देंगे। लौंग का फूल होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो देखिए मैंने इतना सारा लौंग इसमें लगा दिया है। अब चलिए इसको यूज़ कैसे करना है वो देख लेते हैं। तो फ्रेंड हम अपने अलमीरा में बहुत सारे कपड़े रख देते हैं, कभी-कभी इसमें से बहुत ज़्यादा स्मेल आने लगता है सीलन का। तो उस स्मेल को ख़त्म करने के लिए आप क्या करें, जो लौंग वाला साबुन है उसे एक बर्तन में करके इस तरीके से अपने अलमीरा में कुछ दिनों के लिए रख दें। इससे बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आएगा और आपके अगर कपड़े में कीड़े वगैरह लगते हैं तो वो भी नहीं लगेगा। तो ये कपड़ों के लिए बहुत ही कारगर है। तो आप भी अपने अलमीरा में इस तरीके से लौंग के साथ साबुन को ज़रूर रखें। ये गुड़ का पैकेट है और ये अभी खाली हो गया तो मैंने इसको धोकर अच्छे से सुखा लिया है। अब आप सोचते होंगे कि इसे सुखाकर क्या करेंगे, अब ये हमारे किस काम का। तो फ्रेंड इसमें ख़ास बात ये है कि ये जिप लॉक है और जिप लॉक होने की वजह से हम इसे कई तरीके से यूज़ कर सकते हैं, जिसमें से मैं आपको दो तरीके बताऊंगी। अगर आप शहर में रहती हैं तो आप इसमें फ्रोज़न मटर स्टोर करके फ्रीजर में रख सकती हैं अगर आप गांव में रहती हैं, आपके यहाँ खेती होती है और खेत पर मजदूर होते हैं, तो उनको खाना अक्सर लोग क्या करते हैं कि पोटली बनाकर कपड़े में या फिर रोटी को न्यूज़पेपर में रैप करके दे देते हैं। न्यूज़पेपर का जो स्याही रहता है वो हेल्थ के लिए बहुत ही हानिकारक होता है फ्रेंड। तो आप रोटी को हमेशा इस तरीके से इस पैकेट में डाल कर दे दें, इसमें हवा भी नहीं जाएगा तो रोटी लंबे टाइम तक सॉफ्ट बनी रहेगी। और न्यूज़पेपर या कपड़े में अगर हम बांध कर देते हैं तो उसमें रोटी सूख जाती है। तो देखिए इसे बंद कर दें और अब इसे आप दे दें, रोटी लंबे टाइम तक एकदम सॉफ्ट बना रहेगा। तो इसे आप किस तरीके से यूज़ करना चाहती हैं वो आपके ऊपर निर्भर करता है। और भी कौन-कौन से तरीके से इसे यूज़ किया जा सकता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो यूजफुल लगा है तो लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करके चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you.